और गाइस कैसे आप लोग? तो आज QNA सीरीज की एक और वीडियो एंड अगर आप लोगों को नेक्स्ट QNA के लिए कोई भी क्वेश्चन पूछना हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो। एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आप लोग को टाइम स्टैम्प्स देखने मिलेंगे, तो अगर आपको किसी स्पेसिफिक क्वेश्चन के ऊपर जंप करना हो तो आप लोग उन टाइम स्टैम्प्स को यूज़ करके जंप कर सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं आज के QNA को। एंड सबसे पहला क्वेश्चन पूछा है पंकज दयाल ने। इन्होंने पूछा है that I have lost two percent battery health after updating iOS 14.7। इनका जो iPhone 12 pro max है बहुत ज़्यादा बैटरी ड्रेन हो रहा है और बहुत ज़्यादा ओवर हीटिंग हो रहा है। तो बेसिकली आपका जो अपडेट iOS 14.7 उस अपडेट की वजह से आपका जो बैटरी हेल्थ है वो डाउन नहीं हुआ। आपके आईफोन ने डिटरमाइन किया होगा दैट आपका जो आईफोन का बैटरी हेल्थ है वो डाउन होना चाहिए था, इसीलिए डाउन हुआ है। अगर आप अपडेट नहीं भी करते तो अगर आपका बैटरी हेल्थ डाउन होना होता तो वो हो ही जाता। अपडेट की वजह से क्या होता है, बेसिकली एवरी अपडेट के बाद आपका जो आईफोन है अपने कंपोनेंट्स को मेजर करता है। So for an example update के दौरान आपका आईफोन चेक करेगा that microphone सही से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, आपका आईफोन चेक करेगा that speakers जो है वो सही से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे। इसी तरह बैटरी भी एक कंपोनेंट होती है जो कि मेजर होती है आफ्टर एवरी अपडेट। तो अपडेट के दौरान आपके आईफोन ने मेजर किया होगा आपकी बैटरी हेल्थ को एंड वो डाउन होनी चाहिए थी, इसलिए वो टू परसेंट डाउन हुई। कंप्लीटली नॉर्मल है, यहाँ पे कोई भी टेंशन लेने वाली बात नहीं है। लेकिन हाँ, जहाँ तक बैटरी ड्रेनिंग एंड ओवर हीटिंग के इश्यूज़ की बात है तो iOS 14.7 में काफ़ी सारे यूजर्स जो है वो ये वाला बग फेस कर रहे हैं। सो मे बी आप लोगों को वेट करना पड़ेगा iOS 14.8 के अपडेट का, because Apple iOS 14.8 के अपडेट के ऊपर काम कर रहा है। उसमें मे बी आपके जो बैटरी ड्रेनिंग के जो इश्यूज है वो फिक्स हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है गाइस बट का, इन्होंने पूछा है that iPhone 11 use कर रहे हैं एंड Optimised battery charging जो वो काम नहीं कर रहा। फुल नाइट अपना आईफोन को चार्जिंग पे लगाते हैं, लेकिन 80% चार्ज होने के बाद Optimised battery charging का नोटिफिकेशन नहीं आता। ऑटोमेटिकली जो Optimised battery charging है वो एक्टिवेट नहीं होता बेसिकली। तो यहाँ पे क्या होता है दैट आपका जो आईफोन है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से लर्न करता है आपके पैटर्न्स को। तो मतलब आप कुछ दिनों अपना आईफोन को रात को चार्जिंग पे लगाओगे तो ऑटोमेटिकली आपका जो Optimised battery charging है वो एक्टिवेट नहीं होगा। आप कुछ हफ्ते लगाओगे चार्जिंग पे तो आपका आईफोन जो वो आपके पैटर्न्स को लर्न करेगा दैट आप रात के टाइम पे अपने फ़ोन को चार्जिंग पे लगाते हो एंड नेक्स्ट डे मॉर्निंग में आप चार्जिंग पे से फ़ोन को निकालते हो। इस तरह जब आपका आईफोन आपके पैटर्न्स को लर्न कर लेगा तब ऑटोमेटिकली जो आपका बैटरी का जो Optimised चार्जिंग का मॉड्यूल है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे भी आपको टेंशन लेने की कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है, बस कुछ हफ्ते अपने फ़ोन को रेगुलर बेसिस पे सेम ही पैटर्न के ऊपर चार्ज करो, मतलब रात को चार्जिंग पे लगाओ और सुबह चार्जिंग में से निकाल लो, तो आपका जो Optimised battery charging है वो एक्टिवेट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा है गाइस राजू भाई ने, इन्होंने पूछा है that iPhone ten versus iPhone ten S. तो अगर मैं आपकी जगह पे होता तो आईफोन टेन एस सेलेक्ट करता, because iPhone ten S जो है वो आईफोन टेन से एक जनरेशन आगे वाला वर्जन है, मतलब आईफोन टेन एस आईफोन 10 से काफ़ी ज़्यादा बेटर है। और दूसरा आईफोन 10 जो है वो फर्स्ट जनरेशन था फेस आईडी का, तो वहाँ पे जो कंपोनेंट्स थे काफ़ी सारे लोगों को इश्यूज आ रहे हैं फेस आईडी के। मतलब आईफोन 10 में आपको काफ़ी ज़्यादा इश्यूज देखने मिलेंगे that face ID जो है वो बंद हो चुका है, because वहाँ पे जो फेस आईडी के कंपोनेंट्स है वो काफ़ी ज़्यादा डेलिकेट है। आईफोन टेन एस में भी नो डाउट फेस आईडी के कंपोनेंट्स डेलिकेट है, लेकिन वहाँ पे एप्पल ने इंप्रूवमेंट लाया है। आईफोन टेन एस में आप लोग इतना कुछ नहीं देखोगे that face ID जो है वो बार बार बंद हो जाता है। तो मैं सेलेक्ट करूंगा आईफोन टेन एस। और दूसरे रीजन iOS 15 का जो अपडेट आया है उसमें कुछ मेजर फीचर्स जो है वो ए ट्वेल्व बायोनिक चिपसेट को ही सपोर्ट करते हैं। मतलब अगर आपके फ़ोन के अंदर ए ट्वेल्व बायोनिक चिपसेट होगा फिर ही वो फीचर्स आपके आईफोन के अंदर काम करेंगे। जैसे कि लाइव टेक्स्ट का फीचर हो गया, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट फीचर है, उसके लिए ए ट्वेल्व बायोनिक चिपसेट चाहिए जो कि आईफोन टेन के अंदर नहीं है, तो वहाँ पे आईफोन टेन के अंदर वो वाला फीचर काम नहीं करता। उसके बाद जो विजुअल लुकअप का फीचर है वो भी आईफोन टेन के अंदर काम नहीं करता। जो पोर्ट्रेट मोड वीडियो का फीचर है जो फेस टाइम के अंदर आया है, व्हाट्सएप के अंदर आया है, वो भी आईफोन टेन के ऊपर काम नहीं करता। जो ऑन डिवाइस प्रोसेसिंग है, ऑन डिवाइस जो सीरी है, ऑफलाइन सीरी है, वो भी आईफोन टेन के ऊपर काम नहीं करता। तो काफ़ी सारे iOS 15 के फीचर जो वो आईफोन टेन एस के ऊपर ही काम करते हैं या तो टेन एस के बाद वाला आईफोन के ऊपर काम करते हैं। तो मेरा चॉइस आईफोन टेन एस रहेगा। अगर आप दो चार हज़ार रुपये और ज़्यादा स्पेंड कर सको तो आईफोन टेन एस एक बेटर डिवाइस होगा आईफोन टेन के मुकाबले। अगला क्वेश्चन है गाइस सज्जाद हुसैन के, इन्होंने पूछा है that how many hours battery backup we can expect from iPhone 13 pro. तो iPhone 13 pro में आप लोगों को similar sort of battery backup देखने मिलेगा iPhone 12 जैसा, because iPhone 12 pro के अंदर क्या होता था, बैटरी तो छोटी थी लेकिन जो डिस्प्ले का टेक्नोलॉजी था, ओलेड का जो डिस्प्ले iPhone 12 pro के अंदर आप लोगों को देखने मिलता है वो 120 हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट को सपोर्ट नहीं करता। एंड लीक्स एंड रूमर्स के हिसाब से iPhone 13 pro के अंदर आप लोगों को 120 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले देखने मिलने वाला है। एंड iPhone 13 pro के अंदर आपको एट टू टेन परसेंट जो बैटरी का साइज़ है वो भी इंप्रूव होने वाला है। तो बैटरी का साइज़ तो इंप्रूव होगा लेकिन जो 120 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले है वो ज़्यादा बैटरी भी कंज्यूम करेगा। इसीलिए iPhone 13 pro के अंदर battery backup जो है आपको ऑलमोस्ट सिमिलर देखने मिलना चाहिए iPhone 12 pro के मुकाबले। सेम चीज़ जाती है iPhone 13 pro max के बारे में, मतलब iPhone 13 pro max में भी आपको बैटरी का जो साइज़ है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा देखने मिलने वाला है 12 pro max के मुकाबले, लेकिन वहाँ पे भी आप लोगों को 120 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले देखने मिलने वाला है जो कि ज़्यादा पावर हंगरी डिस्प्ले। इसीलिए iPhone 13 pro and 13 pro max के अंदर आपको similar sort of battery backup देखने मिलेगा जो कि आपको iPhone 12 pro and pro max के अंदर देखने मिलता है। लेकिन जो नॉन प्रो मॉडल्स हैं वहाँ पे आप लोग को battery backup के अंदर इंप्रूवमेंट देखने मिल सकता है, जैसे कि iPhone 13 mini and iPhone 13 का जो नॉन प्रो 6.1 इंच वाला वेरिएंट है वहाँ पे, because वहाँ पे जो बैटरी का साइज़ है वो भी इंप्रूव हो रहा है और वहाँ पे डिस्प्ले में 120 हर्ट्ज़ भी देखने नहीं मिलने वाला, तो वहाँ पे आप लोग को मे बी battery backup के मामले में इंप्रूवमेंट देखने मिल सकता है। अगला क्वेश्चन है गाइस अशफाक अंसारी का, इन्होंने पूछा है that iPhone 13 series में क्या Megapixels काउंट देखने मिलने वाले कैमरा के मामले में। iPhone 12 pro max से सिमिलर देखने मिलेंगे या तो जो Megapixels का जो काउंट है वो चेंज होने वाला है। तो जो ट्रस्टेबल लीक्स एंड रूमर्स है उनके हिसाब से तो जो Megapixels है वो ऑलमोस्ट सेम होने वाले हैं। कुछ ऐसे लीक्स एंड रूमर्स भी है जो बता रहे हैं that iPhone 13 series के अंदर हम लोग को ज़्यादा Megapixels के कैमरा देखने मिल सकता है, लेकिन उनके ऊपर ट्रस्ट करना इतना ज़्यादा, मतलब मुझे इतना ज़्यादा भरोसा नहीं होता वो लीक्स रूमर्स के ऊपर, because जो ट्रस्टेबल सोर्सेज है, जॉन प्रोसर है, मार्क गरमैन है, उन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं बताया that Megapixels काउंट जो है वो इंप्रूव होने वाले हैं। तो आप लोग अभी फिलहाल तो हम लोग similar sort of megapixel count expect करेंगे, लेकिन मे बी ऐसे कुछ लीक्स एंड रूमर्स और आगे निकल के आते हैं तो मैं आप लोगों के लिए एक वीडियो जरूर बनाऊंगा। अगला क्वेश्चन है गाइस शुभादीप चौधरी का, इन्होंने पूछा है that expected price drop of iPhone 11 after iPhone 13 launch. तो जब कभी भी एप्पल नए आईफोन सीरीज को लॉन्च करता है तो जो पुराना सीरीज होता है उनके ऊपर वन हंड्रेड डॉलर्स का प्राइस ड्रॉप करता है। तो let's say iPhone 11 को एप्पल कंटिन्यू रखता है, because ये भी हम लोगों ने बताया that iPhone 11 को एप्पल कंटिन्यू रखेगा या तो डिसकंटिन्यू कर देगा। मोस्ट प्रोबेबली तो iPhone 11 को एप्पल डिसकंटिन्यू नहीं करना चाहिए, लेकिन let's assume के कंटिन्यू रखता है तो हंड्रेड डॉलर्स का आप लोग वहाँ पे प्राइस ड्रॉप एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो फिलहाल अभी 55,000 का ऑफिशियल प्राइसिंग है iPhone 11 का, तो इंडिया में प्राइस ड्रॉप होने के बाद आप लोग 45 टू 47,000 के आसपास एक्सपेक्ट कर सकते हो। And on top of that आप लोगों को जो एच डी एफ सी का सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का कैशबैक देखने मिलता है वो तो देखने मिलेगा ही। अगला क्वेश्चन है सुमित का, इन्होंने पूछा है that iPhone 13 जब सितंबर में लॉन्च होगा तो इंडिया में आने में क्या टाइम लगेगा, मतलब एक दो महीने का इंडिया में आने में टाइम लगेगा या तो इंडिया में हम लोग को फ़ौरन देखने मिल जाएगा। तो अगर लास्ट ईयर की बात करें तो ऑफिशियल एप्पल का ऑनलाइन स्टोर इंडिया में आ चुका था जब iPhone 12 सीरीज़ लॉन्च हुआ था तो, एंड iPhone 12 सीरीज़ लॉन्च हुआ था तो बाहर ऑलरेडी मिलना स्टार्ट हो गया था, लेकिन इंडिया में अप्रोक्सीमेटली एक दो हफ्ते के बाद आया था। तो maybe similar sort of situation होगा iPhone 13 सीरीज़ के अंदर। लेट्स अज्यूम के फोर्टीन ऑफ सितंबर को iPhone 13 सीरीज़ लॉन्च होता है, तो अगर आप इंडिया के बाहर हो, यूएसए में कहीं हो या तो यूके में कहीं हो, तो आपको तुरंत आप प्री ऑर्डर कर पाओगे एंड ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ सितंबर से उसका शिपमेंट वगैरह स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन इंडिया में मे भी आपको देखने मिलेगा एक दो हफ्ते के बाद। अगला क्वेश्चन है गाइस इशू अग्रवाल का, इन्होंने पूछा है दैट क्या जीएसटी बिल कंपनी के नाम पे मिलेगा एप्पल के बैक टू स्कूल ऑफर के अंदर। तो एप्पल का जो ऑफिशियल ऑनलाइन स्टोर वहाँ पे जो बैक टू स्कूल ऑफर चालू है, अगर वहाँ से आप एज अ स्टूडेंट रजिस्टर करके कोई भी प्रोडक्ट परचेस करते हो तो आपको वहाँ पे जीएसटी का इनपुट क्रेडिट देखने नहीं मिलेगा, बिकॉज आप एज अ स्टूडेंट वहाँ से परचेस कर रहे हो। नो डाउट अगर आप कोई रिटेल स्टोर में जाओगे एंड वहाँ पे कंपनी के नाम पे रेगुलर प्राइसिंग के ऊपर आप कोई प्रोडक्ट परचेस करोगे एप्पल का, तो वहाँ पे आपको जीएसटी का इनपुट क्रेडिट देखने मिलेगा, लेकिन एप्पल के ऑनलाइन स्टोर के ऊपर ऑफिशियली स्टूडेंट्स के लिए आपको जीएसटी का इनपुट क्रेडिट देखने नहीं मिलेगा। अगला क्वेश्चन है गाइस एनोनिमस का, और इन्होंने पूछा है दैट एप्पल का जो ऑफिशियल इंडिया के अंदर ऑनलाइन स्टोर है वहाँ से अगर डैमेज्ड प्रोडक्ट आ गया तो, या तो फेक प्रोडक्ट आ गया तो क्या करें एग्जैक्टली, अगर एप्पल के ऑनलाइन स्टोर के ऊपर स्कैम वगैरह हो गया तो क्या करें एग्जैक्टली। तो एप्पल के official online store in India के ऊपर से जब कभी भी आप कोई भी प्रोडक्ट परचेस करते हो, आप डायरेक्टली एप्पल से परचेस कर रहे हो तो वहाँ पे तो फेक आने के बहुत कम पॉसिबिलिटीज है, मतलब चांसेस नहीं है आपको फेक प्रोडक्ट एप्पल के ऑफिशियल ऑनलाइन स्टोर से देखने मिले, बिकॉज एप्पल मेक श्योर करेगा दैट आपके वहाँ ओरिजिनल प्रोडक्ट ही डिलीवर हो। लेकिन जहाँ तक बात आती है डैमेज प्रोडक्ट की, तो मे बी आपको डैमेज प्रोडक्ट मिल सकता है या तो डिफेक्टिव प्रोडक्ट भी मिल सकता है, लेकिन उसके लिए एप्पल का 14 डेज़ का वारंटी पॉलिसी है, 14 डेज़ का रिप्लेसमेंट पॉलिसी भी है दैट अगर आपके घर पे डैमेज यूनिट आता है या तो डिफेक्टिव यूनिट आता है तो आप एप्पल से रिप्लेसमेंट रिक्वेस्ट कर सकते हो। अगला क्वेश्चन है गाइस बीस्ट का, और इन्होंने पूछा है दैट क्या एप्पल iPhone 12 को डिसकंटिन्यू कर देगा iPhone 12 एस या तो iPhone 13 सीरीज के लॉन्च के बाद। तो मे बी एप्पल डिसकंटिन्यू कर भी सकता है, मे बी डिसकंटिन्यू नहीं भी कर सकता। लास्ट ईयर क्या हुआ था, कुछ लीक्स एंड रूमर्स निकल के आए थे दैट ये आईफोन जो है वो डिसकंटिन्यू होने वाले हैं, लेकिन इस बार ऐसे कोई भी रिपोर्ट्स निकल के नहीं आए, ऐसे कोई भी डिसकंटिन्यूएशन के लीक्स एंड रूमर्स निकल के नहीं आए। तो अभी फिलहाल किसी को पता नहीं दैट कौन सा आईफोन एप्पल डिसकंटिन्यू करेगा एंड कौन सा एप्पल आईफोन डिसकंटिन्यू नहीं करेगा। लेकिन अगर पर्सनली मेरे प्रेडिक्शन के बारे में बात करें तो मुझे पर्सनली ऐसा लगता है that iPhone 12 Apple completely discontinue कर देगा, बिकॉज iPhone 12 और iPhone 13 काफ़ी ज़्यादा सिमिलर होने वाले हैं। iPhone 13 सीरीज़ के बारे में आप लोगों ने काफ़ी सारे लीक्स एंड रूमर्स सुने होंगे दैट iPhone 13 में क्या कुछ आने वाला है, एंड डिज़ाइन तो ऑलमोस्ट सेम आने वाली है, जस्ट जो नॉच है वो छोटा होने वाला है एंड इतना कुछ ज़्यादा डिफरेंस भी नहीं है, नॉच छोटा हो या बड़ा हो, एट द एंड नॉच तो नॉच ही है। एंड अगर बैक साइड के बारे में बात करें तो iPhone 13 सीरीज़ के अंदर जो कैमरा का लेआउट है वो बस डायगनल होने वाला है। इसके अलावा डिज़ाइन के मामले में इतने कुछ खास चेंजेस नहीं आने वाले। और अगर इंटरनली बात करें तो ऑलरेडी iPhone 12 के अंदर एप्पल ने काफ़ी बड़े बड़े अपग्रेड्स कर दिए हैं, जैसे कि फाइव जी चिपसेट जो एप्पल ने ऐड कर दिए है। नो डाउट iPhone 13 के अंदर जो चिपसेट होगा फाइव जी का वो ज़्यादा एफिशिएंट होगा, ए फिफ्टीन चिपसेट भी ज़्यादा एफिशिएंट होगा। लेकिन इंटरनली कुछ ना कुछ चेंजेस आएंगे, लेकिन इतने कुछ मेजर चेंजेस नहीं है। तो मुझे लगता है दैट iPhone 12 सीरीज़ जो है, अगर iPhone 13 सीरीज़ के बाद एप्पल कंटिन्यू रखता है तो iPhone 13 सीरीज़ लोग कम लेंगे और iPhone 12 सीरीज़ ज़्यादा लेंगे। इसलिए पर्सनली मुझे ऐसा लगता है that iPhone 12 Apple discontinue कर देगा, but I could be wrong. अगला क्वेश्चन है गाइस कृपा का, और इन्होंने पूछा है that can we expect getting the free AirPods offer for iPhone 12 on Diwali sale of Apple. तो जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले बताया, अगर एप्पल iPhone 12 को कंटिन्यू रखता है तो हम लोगों को free AirPods with iPhone 12 का ऑफर देखने मिल सकता है। अगर डिसकंटिन्यू कर देता है तो मे बी कोई और आईफोन के साथ apple free airpods दे सकता है। लास्ट ईयर एप्पल ने दिवाली के अंदर सेल लाया था iPhone 11 के साथ, आप लोगों को free airpods देखने मिलते थे, लेकिन वो सेल भी मुश्किल से कुछ 2-4 घंटे का सेल था। रात को बारह साढ़े बारह बजे सेल स्टार्ट हुआ था और मॉर्निंग में 3-4 बजे तक तो सेल खत्म हो गया था। लेकिन मे बी इस पर सेल आ सकता है, डेफिनेटली आ सकता है, बिकॉज लास्ट ईयर एप्पल ने दिवाली का सेल लाया था। लेकिन अभी कौन सा आईफोन free airpods के साथ मिलता है वो बताना मुश्किल है, बिकॉज अभी भी डिसाइडेड नहीं है दैट iPhone 12 एप्पल की लाइनअप के अंदर कंटिन्यू रखने वाला है या नहीं। अगला क्वेश्चन है गाइस अनुराग शर्मा का, और इन्होंने पूछा है दैट iPhone 13 का जो बेस मॉडल है क्या उसमें वन ट्वेंटी एट जी बी के स्टोरेज से शुरुआत होगी या जो सिक्सटी फोर जी बी का स्टोरेज देखने मिलता था वही सेम स्टोरेज मिलेगा iPhone 13 सीरीज़ में। तो iPhone 13 सीरीज़ के जो नॉन प्रो मॉडल्स है उसके रिलेटेड जो ट्रस्टेबल लीकर्स है वो तो यही बता रहे हैं दैट सिक्सटी फोर जी बी से ही स्टार्ट होगा। I hope that Apple leakers को यहाँ पे गलत साबित करे and at least non pro models के अंदर वन ट्वेंटी एट जी बी से स्टार्ट करे, बिकॉज 2021 के अंदर एक फ्लैगशिप फ़ोन के अंदर सिक्सटी फोर जी बी बहुत ज़्यादा शेमफुल है। एटलीस्ट वन ट्वेंटी एट जी बी मिले तो काफ़ी ज़्यादा मेरे हिसाब से बेटर रहेगा। लेकिन अभी फ़िलहाल ऐसे कोई भी रिपोर्ट्स नहीं है जो सजेस्ट कर रहे हो that one twenty eight G B non pro models के अंदर आने वाला है। हाँ, प्रो मॉडल्स के अंदर तो ऑलरेडी वो वन ट्वेंटी एट जी बी से शुरुआत होते हैं, तो वहाँ पे कोई भी टाइप की दिक्कत नहीं है। लेकिन I hope Apple one twenty eight G B से स्टार्ट करे। अगला क्वेश्चन है गाइस भाविक रोहिला का, इन्होंने पूछा है that why Apple treat one U S dollars is equal to one hundred I N R. तो बेसिकली एप्पल यू एस डी को I N R के अंदर जो कन्वर्जन है वो नहीं करता एप्पल, तो वन यू एस डी को सेवेंटी फाइव या तो सेवेंटी सिक्स जो कुछ भी अभी फिलहाल यू एस डी का रेट चल रहा होगा वही गिनता है। लेकिन इंडिया में आने के बाद, इंडिया में जब एप्पल प्रोडक्ट्स बाहर से इंपोर्ट होते हैं तो काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे ड्यूटी लगती है, कस्टम ड्यूटी लगती है। जो फ़ोन्स एप्पल इंडिया के अंदर असेंबल भी करता है, लेट्स से iPhone 11 एप्पल इंडिया के अंदर बना रहा है, iPhone 12 बना रहा है, तो बना रहा है मतलब कंप्लीटली इंडिया के अंदर उसका मैन्युफैक्चरिंग नहीं होता, बाहर से पार्ट्स फिर भी आते हैं, इंडिया में आके असेंबल्ड होते हैं, तो उसके ऊपर भी एप्पल को कस्टम ड्यूटी पे करना पड़ता है। And on top of custom duty हम लोगों को जीएसटी भी पे करना पड़ता है। तो वो सारे जो कॉस्ट है वो मिला के फिर one U S D is equal to one hundred या तो hundred and two I N R हम लोग कैलकुलेट करते हैं। अगला क्वेश्चन है गाइस ग्लेन राव को, इन्होंने पूछा है दैट uh, क्या iPhone 13 सीरीज़ को कोई भी टाइप का जो चिप शॉर्टेज का इशू है उससे इफेक्ट हो सकता है, क्या iPhone 13 सीरीज़ डिले हो सकती है? बिकॉज सैमसंग ने बताया दैट चिप शॉर्टेज चल रहा है, काफ़ी सारे और भी इन्होंने यहाँ पे बड़े बड़े ब्रांड्स के नाम लिए जिन्होंने बताया दैट कंप्लीटली उनके प्रोडक्ट्स आउट ऑफ स्टॉक हो गए बिकॉज ऑफ चिप शॉर्टेज। तो क्या एप्पल के मामले में ऐसा हो सकता है? तो आई डोंट थिंक एप्पल के मामले में products completely out of stock चले जाएंगे। हाँ, शॉर्टेजेस वगैरह चल रहा है। यहाँ पे एप्पल के जो सी एफ ओ है उन्होंने भी लास्ट मंथ अपने जो इन्वेस्टर्स कॉन्फ्रेंस कॉल था वहाँ पे बताया था that supply constraints Apple fourth quarter के अंदर फेस कर सकता है, लेकिन वहाँ पे उन्होंने रीअश्योरेंस दिया था दैट uh, बहुत ज़्यादा कोई प्रॉब्लम्स नहीं आने वाले, बिकॉज एप्पल ने जो टी एस एम सी एप्पल का जो चिप मैन्युफैक्चरर है वहाँ पे अपने ऑर्डर सिक्योर कर लिए कंप्लीटली। एंड रिपोर्ट्स के हिसाब से टी एस एम सी ने ऑलरेडी एप्पल के जो ऑर्डर्स है उनको प्रायोरिटी दे के दो महीने पहले ही मैन्युफैक्चरिंग वगैरह स्टार्ट कर दिया। फिर भी शॉर्टेजेस वगैरह है, लेकिन आई डोंट थिंक सप्लाई पे इतना ज़्यादा कुछ एप्पल को इशू आ सकता है। बाकी कंपनीज मतलब जो बाकी कंपनीज को जिस तरह का इशू आ रहा है उस तरह का एप्पल को इशू नहीं आ सकता। मे बी लॉन्च होने के बाद आपको थोड़ा बहुत ज़्यादा वेटिंग देखने मिले, लेकिन I think that's it. Launch वगैरह भी डिले नहीं होने वाला इस बार, बिकॉज जितने भी लीक्स एंड रूमर्स है वो पॉइंट कर रहे हैं दैट लॉन्च भी इस बार टाइम पे है, सितंबर में लॉन्च होने वाला है, सितंबर ऑफ थर्ड वीक में लॉन्च होने वाला है। लेकिन मे बी चिप शॉर्टेज की वजह से लॉन्च होने के बाद सप्लाई में थोड़ा बहुत हम लोग को इशू देखने मिल सकता है, जहाँ पे थोड़ा जो वेटिंग है वो ज़्यादा देखने मिल सकता है। तो बस ये था गाइस आज का हमारा QNA. उम्मीद करता हूँ आप लोगों को पसंद आया। अगर पसंद आया वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। अगर आप लोग चैनल पर नए हो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करना।